एक लड़की कावस की फूल बेच रही थी लेकिन वो फूल कोई भी नहीं खरीद रहा था अब एक अच्छी विच वहां पर आकर उसकी फ्लावर्स पर मैजिक करके उन्हें खुबसुरत और अच्छी फ्रेग्रंस वाला बना दीती है अब ये विच आखिर कौन थी और उसने अब इसी के साथ हम देखते हैं एक विच को जो जंगल में अकीली रहा करती थी और उसका नाम दे लिटल विच था और यहीं पर हम देखते हैं कि वो मैजिक करने की प्रैक्टिस करती रहती थी लेकिन उसका कोई भी जादो सक्सेस्फुल नहीं हो पाता था उसके साथ साथ में सारे विचिस डास किया करती थी और वहां पर वह काफी नज्वाई भी करती हैं तब वो क्रोव से बताता है कि तुम उस पार्टी में नहीं जा सकती हैं और तुम तो वहां पर इंवाइटेट में नहीं हो और साथ-साथ तुम बहुत चोटी भी हो तब लिटल अपनी बहन से पूछता है क्या तुमने कभी कोई विच देखी है और इन बज्चों को ये बात भी पता होती है कि साल में एक बार सारी विचिस डांस करने के लिए इकटा होती है रात के टाइम लिटल विच अपने घर में चुके चुके से अपनी मैजिकल ब्रूम ये जद के बीच शामिल हो जाएगी लेकिन तभी वहाँ पर एक पुरानी विच जिसका नम रबन पहल होता है वो लिटल विच को पकड़ लीती है और वो सभी को बताती है कि देखो हमारे बीच एक विजिटर आई है मीन्स बिन बुलाई महमान जो कि अभी चोटी है जिस पर लिट मिले कि में आप लोगों जैसा बना चाहती हों और मैं आपकी बात मानोंगी अप जैसा कहें कि में वैसा करंगी गऊइंगी है कि जसी पैस्ट होगा तुम्हारा टेस्ट होगा और अगर तुम पास हो गई और इस बुक में लिखे गए सारे स्पेल्स तुमने याद कर ली तो तुम्हें भी यहाँ पर बुलाया जाएगा लेकिन बाकी विचिस इस बात पर एग्री नहीं करती और वो कहती है कि इसे कोई ना कोई पनिश्मेंट ले लेती हैं और उसे जला भी देती हैं अब क्योंकि जाड़ों के बगएर तो लिटल विच अपने घर नहीं जा सकती थी इसलिए वो तीन दिन का लंबा सफर पार करके इस बारी बुक को ठाकर पैदली अपने घर जाना पड़ता है और किसी ना किसी तरह करके लिटल कर रहे थी डांस कर रहे थी और इसी के साथ में रंपम पैल पर भी काफी घुसा हों क्योंकि उसने मेरे जाड़ों ले ली और उसे चला दिया और मैं उससे बदला लेना चाहती हूं यह कहकर लिटल विच वहां पर एक फेस ड्रॉ करती है जो कि काफी ओफनाक लग रहा था पर लिटल विच कहती है कि एक दिन मैं रंपम पैल को ऐसा बना दू और अब वो उस बुक को खोल लेती है वो बड़ी सी बुक जहां से उसने सारे स्पैल्स याद करने थी लेकिन वो स्पैल्स अभी तक उसे ठीक से बूलने भी नहीं आ रहे थी इसलिए वो कोई ना कोई गड़बर करती रहती थी पर एक दिन वो जंगल में देखती है कि कुछ औरते चोटी लकडियां जमा कर रही है और वहां हवा ना चलने की वजह से वो औरतें काफी परेशान भी थी तब यह देखकर लिटल विच अपना मैजिक करती है जिससे वहां पर काफी तेज हवा च जिससे वह जर्णल अब कहें दीता है कि तुम कि सारी लगडियां ले जा सकती हो तो लिटल विच उस जर्णल को कहती है कि तो मजे मिरे घर पर चोड़ तो अब उस जर्णल के उपर इतना मैजिक हो चुका था कि वह लखडियों को भी अपने पीचे उठा लेता है और साथ साथ विच को भी जब लिटल विच गर आती है तो वो कुरोव से कहता है कि तुम्हें ऐसा करना नहीं चाहिए था तुमने उन औरतों के हैल्प की तो यह तो अच्छी बात है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि तुम उस जर्णल से बदला भी लेती अब क्योंकि लिटल विच तुमस की बेहन करी हुई है जिसकी मदर के पास केंडिस निल्वाने की पैसे नहीं थे इसलिए पहले लिटल विच अपने लिए प्रूम पसंद करती है और साथ साथ वो कुछ केंडिस भी खरीद लेती है और जब थोमस की सिस्टर अपने पॉकेट चेक करती है तो उसमें स उसे समझ नहीं आती है कि आखिर उसके पास एक एंडि कहां से और कैसे आए वहीं पर लिटल विच एक लड़की को देखती है जो कि कागस की पूल बेच रही थी वो लड़की उसे बताती है कि यह पूल कूल भी नहीं खरीद रहा है और तब है लिटल वीच उन फ्लॉवर उसके अपने घर जाती है उदर थोमस और उसकी सिस्टर अपना रास्ता बूल गए थे जंगल में और इसलिए वो लिटल विच की घर भी पहुंच जाते हैं तब दोनों बच्ची उसे पैचानकर कहते हैं कि तो मार्केट वली लड़की है तब लिटल विच काने के लिए उन् इपना मैजिक करके दिखाना यह शुरू कर दीती है तब बच्ची उसका मैजिक देखकर बहुत खश्यों जाते हैं और बाद में वो लिटल विच से अलग अलग चीज़ें करने के लिए कहती है तब लिटल विच को कहती है कि मैं यहां से गुजर रही थी तो मैंने सोचा क क्यों ना मैं तुम से मिलती चलो और बताओ तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है या नियूस बुक की पढ़ाई तब लिटल विच उससे कहती है कि आज मैंने कुछ भी नहीं किया क्योंकि मैं तो सफाई कर रही थी यहां पर रंपम पेल को पता चल गया था कि अभी अभ गर पर तो कोई भी नहीं है अब यहां पर वो जो दो बच्ची होते हैं यहीं वो सिब्लिंग्स वो छीखने लगते हैं तो उनकी वजह से यहां पर लिटल विच को भी चीखना पड़ता है तब रंपम पेल को शक हो जाता है कि गर की अंदर कोई ना कोई तो जरूर है और वो यह सारे चीज़ें अपने बुक के अंदर नौट भी कर लेती है अब लिटल विच इन बच्चों को वापिस इनके घर बेचती है लेकिन रंपम पहल उन बच्चों को पकर लेती है और यहां पर उसे पता चल जाता है कि यह वही बच्चे है जो लिटल विच के घर पर उदर लिटल विच को समझा रहा होता है कि जब तुम्हीं पता था कि फ्राइडे को मैजिक नहीं करते तो फिर तुमने मैजिक क्यों किया अब लिटल विच कहती है कि मैं थो उन बच्चों को बस खुश करना चाहती थी अब लिटल विच यहां पर उस बुक को पूरे साल बोद अच्छे से बढ़ती है ताकि वो सारे मैजिक स्पैल्स याद कर सके और वो हर टाइम कोशिश करती भी रहती थी कि वो इन स्पैल्स को ठीक से बोल सके अब इसके बाद यहां पर विंटर सीजन आ गया था जहां क्रों को सर्दी लगने की वज़ेसी वो बार जाने से म मैजिक करती है उन दोनों शरार्ती बच्चों को सबक सिखाने के लिए इसलिए वो दोनों बच्चे वहीं पर बरफ में पास जाते हैं तब बागी सबी बच्चे यह देकर कोश्य हो रहे थी और जब उदमी से एक बच्चा उदास होकर वहां से जाने लगता है तो लिटल विच उसका पीचा करती है और यहां पर रबबम पैल भी मुझूद थी लिटल विच उस बच्चे से पूछती है कि तू मुझे थोड़ा परेशान लग रहे हो तो मुझे बताओ कि आखर क्या बात है तो वो बच्चा बताता है कि जो आदमी मुझे मार रहा था असल में वो मेरी फादर है और उन्हें जूए की लट लग गई है और वो सारे पैस उसे में वेस्ट कर दीती है तब यसंदे लिटल विच उस बच्ची की हईउप करती है और रात में वो उसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहाँ पर उस बच्ची की फादर जुआ खेलने आया करती थी और वो लोग वहां पर गेम खेल रही थी जहांपर मैजिक होने की वज से वो बार बार बोरन फ्लोर से टकरा रही थी जिसकी विजह से वो पूरी जगह तोड़ जाती है और तब उन लोगों को धकी देकर वहां से निकाल दिया जाता है जिनमें उस बच्ची की फादर भी शामिलती तब बच्चा अपने फादर की हेल्प करता है तब यहां पर उस चलते हुई दिखाए दीती है और इसी के साथ उसे वहां पर केक भी नजर आता है अभी सब कुछ उस क्रों ने किया था क्योंकि आज लिटल विज का बर्ड़े होता है और आज वो पूरे एक सो अठाइस सालों की हो गई थी पर एक दिन रभबम पहल लिटल विज के घर की और मैं एक अच्छी विज बनकर दिखाऊंगी और आज वो दिन आ चुका था जिस दिन लिटल विज का टेस्ट होने वाला था और वो एक ऐसी केव में जाती है जहां पर कोई भी नहीं था और तबी वो आवास लगाती है कि मैं पहुंच गई हूँ और तबी यहां पर बा साफी कुछ हो जाती है और तबी रभब बैल कहती है कि मैंने पूरे साल इस लड़की पर नजर रखी है यह तो एक अच्छी विच है लोगों के साथ बलाई करती है लोगों के हैल्प करती है और इसकी उम्र भी अभी ज्यादा नहीं होई है और ना ही फेस पर रिंकल्स आय क्या और यह बात मुझे आज से पहले बताई भी नहीं गई थी कि बलाई करना विच इसके लिए मना होता है अब इसी वजह से लिटल विच की सारे मेजिकल पावर्स खतम होने वाले थी कि तब ही रभब बैल कहती है कि अगर तुम बचना चाहती हो तो तुम्हारे पास सिर का बला कह देती है और यह भी कह देती है कि अगर तुम यहां पर ना होती तो अच्छा होता क्योंकि तुम नहीं मुझे अच्छा बना सिखाया था यह कहकर वो उस क्रों को अपने घर से बाहर निकाल देती है अब पूरा एक दिन होने वाला था इसलिए वो उन सिब्लिंग कहते हैं कि इसमें कोई बुराई नहीं है बिल्क ये तो अच्छी बाठ है तब लिटल विज उनसे कहते है कि आज मेरी जादू की आखरी राथ है और इसकी बात में कभी भी जादू नहीं कर पाऊंगी लेकिन टबे लिटल विज उन बचल की चारों तरफ बलकि याद रखना अब जब लिटल विच घर आती है तो वो सोचती है कि अगर ये magical book ही खतम हो गई तो सब कुछ खतम हो जाएगा क्योंकि किसी भी विच को एक भी spell याद नहीं है इसलिए लिटल विच सारी तैयारी करके उन spells को याद करके चली जाती है लेकिन जिए वो अपनी पॉकट की अंदर match box डालती है तो match box वही पर गिर जाता है अब यहां पर वो crow सोचता है कि उसे लिटल विच की help करने के लिए जाना चाहिए और आज की रात वही रात थी जिस रात सभी विचिस मिलकर डांस करती थी अब लिटल विच वहाँ पर आकर जादू करने लगती है वो सभी की broom एक सारी बॉन फायर में डाल दीती है और इसी के साथ वो सारी magical books को भी बुला ली ती और उन्हें भी वो बॉन फायर में डाल दीती है लेकिन उसके पास match box नहीं था और एक मिनट के लिए वो भी spells भूलने लगती है और इसी वज़े से सारी विचिस उस पर भावी पढ़ने लगती है लेकिन तब यहाँ पर लिटल विच एड विच को एक frog में बदल दीती है अब यहाँ पर वो सारी विचिस हस्तो रही थी लेकिन रमपम पेल वहां से गाईब हो जाती है अब यहाँ पर वो क्रो भी पहुच चुका था लिटल विच की help करने के लिए वो match box लेकर अब लिटल विच अपना magic करकी वहां की सारी विचिस को frog में बदल दीती है उसे अहसास होता है और वो अपनी क्रो को गले से लगाती है और अब जैसे ही वो बड़े से bonfire को आग लगाने ही वाली थी कि तब ही उसे रमपम पेल मिल जाती है जिससे लिटल विच हमेशा से ही एक अलग जानवर बनाना चाहती थी और फाइनली लिटल विच उस पर अपना magic क कि उसे खौफनाक से जानवर में बदल देती है इसकी बाद लिटल विच उस bonfire में आग लगा दीती है जिससे सभी की magical bombs और वो books भी जल जाती है और वो सारी विच जो कि अफ्रॉग बन गई थी वहां से दूर बाग गई थी अब लिटल विच और उसका friend crow वहाँ पर अकील रही थी और इसी के साथ ये movie यहीं पर end हो जाती है